रन्बीर कपूर रश्मी का मदाना अनली कपूर और बौवी देवल स्टार्ड फिल्म एनिमल का ट्रेलर रोलीच किया जा चुका है इसे दर्शकों से अच्छा फास्ता रिस्पॉंस भी मिल रहा है ट्रेलर में हर एक एक्टर की अविना की लोग जम कर तारीफ कर रहे हैं ऐसे में फिल्म का एक ट्रेलर लॉँच इवेंट देली में भी रखा गया जिसमें स्टार कास्ट ने फिल्म से जोड़ी दिलचस्प बातें शेयर की इस बीच रनवीर ने बताया कि इसकी शूटिंग लंदन के माइनस 3-4 डिगरी टेंपरेचर में की गई साथ ही ट्रेलर लॉँच इवेंट में रनवीर और बॉवी देवल से पुछा गया कि उनका साथ में काम करने का अनुभफ कैसा रहा इस पर एनिमल एक्टर रनवीर ने कहा कि मुझे याद है जब बरसाथ फिल्म रिलीज हुई थी इसके बाद उन्होंने स्क्रीन पर जो भी किया था वो चस्मा किस रंग का पहनते थे शर्ट, जीन्स और लुक कैसा होता था ये सब मैं नोट करता था और उसे सेम कॉपी करता था फिल्म के शूटिंग के दिनों को याद करते हुए एक्टर ने बताया मुझे याद है कि हम लंदन के माइनस 3-4 डिगरी टेंपरेचर में शर्टले सूट कर रहे थे ये हमने 12-15 दिन तक शूट किया पंजाबी कनक्शन होने के नाते हमें धन भी नहीं लगती थी ऐसा ही हमारा रिष्टा है तो वही धरमपाजी की लाडले बेटे बौवी देवल ने कहा मैं जब भी किसी पार्टी या फिर कहीं भी रनवीर कपूर से मिलता था तब वो मुझे हमेशा प्यार से मिलता था लेकिन मैंने इसके अंदर का एक बात को हमेशा से नोटिस किया कि ये जो इनका स्टाइल है प्रसनालिटी है वो जब भी डांस फ्लोर पे जाता है तो उनके जैसा कोई नहीं होता रनवीर के साथ काम करना मेरा एक शांदार अनुभव रहा वहीं इस मीच रनवीर कपूर ने अपने पीता रिशी कपूर को भी याद किया रनवीर कपूर ने इवेंट में बताया कि जब फिल्म की शूटिंग कर रहे थे तो उन्होंने पापा रिशी कपूर को याद कर इसकी शूटिंग की जब मैं शूटिंग कर रहा था तो अपने पापा को याद किया कि वो किस तरह से अपने काम को करते थे अपने काम के लिए वे कितने पैशनेट थे, किस तरह से वे बात करते थे मैं भी सब करने की कोशिश करता था कि पापा स्कीन पर कैसे करते थे बहरहाल हम आपको बता दे कि संदीत वांगा रेड़ी के दिर्देशन में पनी फिल्म एनिमल को एक दिसंबर सिनमा गरों में दस्तिक देगी इसकी रिलीज का दर्शकों को बेस सब्री से इंतजार है फैंस इसके लिए काफी एक्साइटेड नजर आ रहे हैं इसके साथ मैंकास आपसे विदा चाहूँगा और फिल्मी दुनिया के हरे गौशीट के लिए जोड़े रहें ग्रूअप इंडिया के साथ धन्यवाद